नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा एयरपोर्ट से फ्लाइट का किराया ये बहुत बड़ी समस्या है दोस्तों, क्योंकि दरभंगा और पटना के कंपैरिजन देखा जाए तो दुगने से ज़्यादा किराया वसूला जा रहा है यात्रियों के साथ। और हम लगातार ये मांग उठाते रहे हैं कि ऐसा आखिर इस तरह का जो भेदभाव है वो क्यों किया जा रहा है। एक उड़ान स्कीम के तहत दरभंगा एयरपोर्ट को चालू किया गया था, लोगों की भारी डिमांड है यहाँ, फ्लाइट की संख्या कम है, तो क्या इसका फ़ायदा फ्लाइट की कंपनी उठाएगी और वो कैसे? ये सिर्फ आम लोगों की बात नहीं है। जो इस मुद्दे को संजय कुमार झा, जो बिहार के जल संसाधन मंत्री हैं, नीतीश कुमार के खास करीबी हैं, वो उठा रहे हैं सोशल मीडिया पर। और इस बार विजयदशमी पर क्या किराया है वो आप देख लीजिए जो उन्होंने दिखाया है। पटना से अगर दिल्ली जाते हैं 25 तारीख को तो आपको एयर इंडिया में छः हज़ार एक सौ सैंतालीस रुपया देना होगा, जबकि विस्तारा में छः हज़ार दो सौ बावन है। वहीं अगर दरभंगा की बात करें तो spicejet से पंद्रह हज़ार आठ सौ दो और इंडिगो से सोलह हज़ार एक सौ तिरसठ है। अब ये इंडिगो वाला जो है वो लेओवर है कोलकाता में, यानी कि पाँच घंटे में पहुंचाएगी, लेकिन सोलह हज़ार देना होगा, यानी कि दस हज़ार एक्स्ट्रा। और इसी को संजय झा कह रहे हैं कि मिथिला के लोगों के लिए इतना महंगा हवाई किराया आखिर कब तक? वो कह रहे हैं कि दशहरा के अगले दिन यानी कि 25 अगस्त अक्टूबर को यदि कोई व्यक्ति हवाई मार्ग से दरभंगा से दिल्ली जाना चाहे तो उसे करीब पंद्रह हज़ार रुपये, जबकि पटना से दिल्ली जाने वाले को करीब छः हज़ार रुपये किराया देना होगा। ऐसा क्यों है? ये स्थिति तब है जबकि उड़ान स्कीम के तहत शुरू हुए दरभंगा एयरपोर्ट से दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु जाने वाली उड़ानों के एविएशन टरबाइन फ्यूल एटीएफ पर बिहार सरकार सिर्फ एक फीसदी टैक्स लेती है और टैक्स में यह छूट पटना एयरपोर्ट के लिए लागू नहीं है। ऐसे में दरभंगा एयरपोर्ट से दिल्ली जाने आने का किराया पटना की तुलना में काफी कम होना चाहिए। टैक्स में जब छूट है तो फिर कम क्यों नहीं है? ये तो उल्टा हो गया है, डबल ट्रिपल हो गया है। वहाँ छः है, यहाँ सोलह हज़ार है, पंद्रह हज़ार है, मतलब करीब करीब तीन गुना है। उसके अलावा वो कह रहे हैं संजय कुमार झा कि आज दरभंगा में हूँ, एक साथी ने बताया कि कुल बाईस, कल 22 अक्टूबर को दिल्ली से दरभंगा जाने का किराया उनतीस हज़ार रुपये से अधिक था। अब आप सोच सकते हैं क्या स्थिति है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया से पुनः अनुरोध है कि दरभंगा एयरपोर्ट से आवागमन के लिए लग रहे हवाई किराए पर पुनर्विचार करें और त्यौहार के दिनों के लिए किराए की अधिकतम सीमा निर्धारित की जाए। ये मांग कर रहे हैं कि अधिकतम सीमा तो निर्धारित किया जाए, आखिर आप कितना वसूलेंगे? आप उनतीस हज़ार वसूलेंगे, पचास हज़ार वसूलेंगे, इतने में तो लोग लंदन और दुबई पहुंच जाते हैं। दुबई का भी किराया जो है वो दस बारह हज़ार से ज़्यादा नहीं होगा। लेकिन आप यहाँ देखिए क्या स्थिति है कि आप दिल्ली से दरभंगा जाने की स्थिति है तो लोग प्रेफर फिर भी पटना ही करेंगे अगर उनको कम के पैसे में वहाँ मिल रहा है। और यहाँ के सांसद तो सिर्फ फ़ोटो उनको खिंचवाने से फुर्सत ही नहीं है, और फ़ोटो खिंचवाते हैं, पाग माला पहनाते हैं। लेकिन जो सरकार को कि अपनी जिद से मनवाने की बात है वो नहीं हो पा रही है। और बिहार सरकार के मंत्री लगातार इस बात को उठाते रहे हैं, खास करके जब वो सरकार से बाहर हुए बिहार से, तब वो इस मुद्दे को उठा रहे हैं। लेकिन जो केंद्र सरकार की तरफ से इस पर कोई बयान नहीं आया है, ना ही यहाँ के सांसद इस मुद्दे को लेकर के दिखाई पड़ते हैं सक्रिय। ऐसे में पिस रही है दरभंगा की जनता, यहाँ के लोग, कि आखिर उन्हें जो है इससे निजात कब मिलेगी और ये मनमाना किराया कब तक चलता रहेगा। क्या ये मनमाना किराया अगले महीने तक चलता रहेगा जब तक कि उसका जो है कॉन्ट्रैक्ट ना ख़त्म हो जाए? spicejet का तीन साल पूरे होने जा रहे हैं अगले महीने, आठ तारीख से फ़्लाइट शुरू हुई थी, तो ये देखना होगा। लेकिन फ़िलहाल तो स्थिति यही लग रही है कि लूट की पूरी छूट है कि आप जितना लूट सकते हैं लूट लीजिए। दशहरा है, अभी छठ है, दिवाली होगा, छठ होगी, तो अभी तो सीज़न का है त्योहारों का और लूटने का बहुत सही समय है, इसलिए कंपनियां भी तैयार हैं। फ्लाइट की संख्या नहीं बढ़ाई जा रही है, लेकिन किराया जो है वो आसमान छू रहा है और इनको जो है खुली छूट मिली हुई है, कोई रोकने वाला नहीं है। बीच बीच में आवाज़ उठा देते हैं मंत्री स्तर के नेता या फिर बिहार सरकार के मंत्री, लेकिन मजबूरी है, लोगों को जाना पड़ेगा, अपने अपने गांव या अपने अपने शहर जाना होता है, तो उसका फ़ायदा कंपनियां उठा रही हैं और सरकार को इससे कोई मतलब नज़र नहीं आ रहा है फ़िलहाल, और ना ही कोई जल्दबाजी नज़र आ रही है कि कम से कम सुविधाएं बढ़ा दी जाएं, एक नया टर्मिनल बना दिया जाए या नया टर्मिनल शुरू कर दिया जाए काम। वो अब तक डीपीआर और नक्शे में ही अभी तक फंसा हुआ है और वो नक्शा तब निकलेगा जब चुनाव होगा, तो चुनाव का इंतज़ार किया जाए, क्योंकि इस साल तो संभावना नहीं है, अगले साल चुनाव का मौसम होगा तो सरकार पूरा पिटारा लेके आएगी और ये शिलान्यास, वो उद्घाटन, यही सब दिखाई देगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो साथ हाजिर होंगे। अब देखते हैं Darbhanga Rocks. शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।